दोस्तों, आप किसी काम की शुरुआत करते हैं तो क्या करते हैं, सोचिए। हम बताते हैं। हमारे देश में कोई भी शुभ काम शुरू करने से पहले नारियल फोड़ा जाता है। अब चाहे सबरवाल जी का स्वीट कॉर्नर का उद्घाटन हो या देश के लिए सड़क का। अब ये खबर ही देखिए जिसने सोशल मीडिया पर बवाल ही मचा रखा है। हम बात कर रहे हैं बिजनौर में सड़क का शुभ आरंभ करने के लिए फोड़े जाने वाले नारियल की, जो नहीं फूटा। जी हाँ, कायदे से नारियल को फूट जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। इसके उलट वह सड़क उस जगह से जरूर टूट गई जहां वह नारियल फोड़ा जा रहा था। सोशल मीडिया के यूजर्स इस खबर को खूब शेयर कर रहे हैं। अब दुनिया वाले तो टूटी फूटी सड़क की बात कर रहे हैं, बिजनौर में सड़क बनाने में हुए भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं, लेकिन हम भारतीय धार्मिक और औषधीय गुणों से भरपूर नारियल को कैसे भूल सकते हैं। अब सिंचाई विभाग द्वारा नहर की पटरी पर एक करोड़ सोलह लाख की लागत से एक सड़क बन रही थी। अभी 700 मीटर ही बन पाई थी कि विभाग ने सड़क का शुभारंभ कराने के लिए सदर विधायक को बुलाया। बीती शाम चार बजे सदर विधायक अपने पति के साथ सड़क का शुभारंभ करने के लिए मौके पर पहुंच गई थी। विधिवत पूजा के बाद जब उनको तोड़ने के लिए नारियल दिया गया तो विधायक ने जैसे ही नारियल को सड़क पर तोड़कर सड़क शुभारंभ करने का प्रयास किया तो नारियल टूटा ही नहीं। अब इस तीस रुपए के नारियल का कमाल देखिए, करोड़ों की लागत से बन रही सड़क की बजरी उखड़कर इधर उधर बिखर गई। अब इस बात पर विधायक नाराज हो गई और उन्होंने सड़क का ये उद्घाटन का कार्यक्रम टाल दिया। अब होना क्या था, आनन फानन में डीएम से पीडब्ल्यूडी तक सब तलब हो गए। सड़क में बनने वाले मटेरियल के नमूनों की जांच की बात हो रही है। किसी की छवि गई, किसी पर जांच बैठी, लेकिन मजाल है नारियल का कुछ बिगड़ा हो। लेकिन हम तो कहेंगे जरा कोई उस नारियल पर भी जांच बिठाए। खैर, नारियल खाएं और सेहत बनाएं। और हाँ दोस्तों, अगर आपकी भी कोई राय है तो कमेंट बॉक्स पर जरूर शेयर करें।